नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the first country which discover sea route to India. पहले पूछा हुआ था कि किसने डिस्कवर किया हुआ है, इंसान का नाम। अब है कि कंट्री कौन सी है जिसने डिस्कवर किया हुआ है। तो हमारे ऑप्शन है यहाँ पे पोर्तुगल, डच, फ्रेंच या फिर ब्रिटेन। तो आपको पता ही है इसमें किसने डिस्कवर किया था, पोर्तुगल ने। पोर्तुगल से ही जो वास्को डी गामा है वो बिलोंग करते हैं। फर्स्ट पोर्तुगल आए थे, उसके बाद डच आते हैं, उसके बाद ब्रिटेन आता है और उसके बाद डैनिश आते हैं और उसके बाद फ्रांस। जो फ्रांस है वो लास्ट में आए हुए हैं और जो पोर्तुगल है वो फर्स्ट आए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, there are no political divide of religion is stated by. ठीक है, ये एक स्टेटमेंट दी हुई है, तो ये किसने दी है, नो पॉलिटिकल डिवाइड। ठीक है, तो ये हमारी नेहरू जी ने दी है, गांधी जी ने, विनोबा भावे, जयप्रकाश नारायण। तो ये दी हुई है गांधी जी ने। Option B is correct. Next है the first woman president of India National Congress. इसमें पूछा हुआ है कि फर्स्ट वुमन प्रेसिडेंट, इसमें ये नहीं पूछा है कि फर्स्ट इंडियन। ठीक है, तो फर्स्ट वुमन आपको पता ही है कौन है, एनी बेसेंट, इरिस लेडी है ये। इन्होंने होम रूल मूवमेंट भी स्टार्ट किया हुआ था। होम रूल मूवमेंट तिलक जी ने और साथ में इन्होंने, तिलक ने महाराष्ट्र, महाराष्ट्र वगैरह में स्टार्ट किया हुआ था और बाकी स्टेटों में एनी बेसेंट ने किया था। और जो फर्स्ट इंडियन वुमेन है वो कौन है, वो है हमारी सरोजनी नायडू जी, जिनको नाइट एंजल ऑफ इंडिया बोलते हैं। और नाइट एंजल ऑफ कश्मीर हम किसको बोलते हैं, हब्बा खातून को। ठीक है, option B is correct. Next question है हमारा, who among the following responsible revival Hinduism in nineteen century. मतलब कौन है, कौन रिस्पॉन्सिबल है जिसने हिंदुइज्म को रिवाइवल किया हुआ है, तो ये है हमारे स्वामी विवेकानंद। ठीक है, कौन है, स्वामी विवेकानंद, जिसने प्रार्थना समाज को भी स्टैब्लिश किया और जो first spiritual man of India है। Second question, who was the French governor of Pondicherry who try to make French company as a powerful. ठीक है, कौन सा फ्रेंच गवर्नर था पौंडीचेरी में जिसने फ्रेंच कंपनी को पावरफुल कंपनी बनाया। ठीक है, कौन था ये, Joseph Francisco Dupleix. Option D is correct. First Mysore war, ठीक है, फर्स्ट मैसूर बार जो हुई थी अंग्रेजों और हैदर अली के बीच में, कब हुई थी, 1767 से लेके 1789 तक। Come to an end by, मतलब आपको पता ही होगा उस टाइम में जो भी वारें होती थी उसके बाद ट्रीटी साइन होती थी, फिर वो खत्म हुए, मतलब बार खत्म हो जाती, जो जीतता था वो ट्रीटी साइन करता था कि ये हिस्सा मेरे को दे दो। तो ये पूछ रहे हैं जो फर्स्ट मैसूर बार हुई थी किसके बीच में, ब्रिटिश और मराठा। मराठा कौन, हैदर अली के बीच में। तो जब ये खत्म हो जाती है उसके बाद कौन सी ट्रीटी साइन हुई थी।
तो ये हुई थी treaty of Madras. Option B is correct. Next है the British government, the British government intervene in the affair of company and passed act in 1773। ठीक है, जो उन्होंने एक्ट पास किया था 1773, इस एक्ट को उन्होंने क्या नाम दिया हुआ है? ठीक है, इस एक्ट को क्या नाम दिया हुआ है? पिटी इंडिया एक्ट। ठीक है, पिटी इंडिया एक्ट नाम दिया हुआ है इन्होंने। अब next question, the which rebellion in Bengal highlight by Bankim Chandra Chatterjee in his novel Anand Math. ठीक है, बंकिम चंद्र चटर्जी ने एक बुक लिखी हुई है, एक नोवेल लिखी हुई है आनंद मठ। ठीक है, ये बुक पहले भी बहुत बार क्वेश्चन में पूछी हुई, पेपर में पूछी हुई है, और इसमें ये भी है कि जो फ्रीडम फाइटर है वो इंस्पायर करते हैं। ठीक है, इंस्पिरेशन है उसके इसमें। और ये पूछ रहे हैं कि जो बंकिम चंद्र चटर्जी ने नोवेल लिखी है आनंद मठ, उसमें कौन से रेबिलियन का जिक्र किया हुआ है? तो इसमें संन्यासी रेबिलियन। ठीक है, ये कहाँ हुआ था? झारखंड में। ठीक है, संन्यासी रेबिलियन हुआ था, ठीक, उसका जिक्र किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who find the Ghadar party in San Francisco in USA? USA में गदर पार्टी को किसने एस्टेब्लिश किया था? लाला हरदयाल, लाला लाजपत या फिर आजाद सिंह या बिपिन चंद्र पाल? ये किया था लाला हरदयाल ने, जो गदर पार्टी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, who founded the Satya Shodhak Sabha in Maharashtra? ठीक है, सत्य शोधक सभा ये डिप्रेस क्लास के लिए थी, लोअर क्लास क्लासेस के लिए थी, ये ज्योतिबाई फुले। ठीक है, ज्योतिबाई फुले ने इसको एस्टेब्लिशमेंट किया था और उन्होंने एक बुक भी लिखी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, गुलामगिरी। ये भी एससी से, मतलब छोटे दबके से बिलोंग करते थे। Cripps mission come to India. ठीक है, क्रिप्स मिशन इंडिया में कब आया था? ये 1946 में आया था। इनका मेन मुद्दा था इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बनाना, लेकिन ये फेल हो गया था। और इसको महात्मा गांधी ने बोला था पोस्ट डेटेड चेक। ठीक है, कौन से मिशन को बोला था? क्रिप्स मिशन को बोला था। क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकते हैं, पोस्ट डेटेड चेक किसको बोला था? क्रिप्स मिशन को। किसने बोला था? महात्मा गांधी ने। ठीक है, who was the governor general during the second Anglo Mysore war? ठीक है, सेकंड एंग्लो मैसूर वार, जो अंग्रेज और मैसूर मराठा के बीच में सेकंड वार हुई थी, उस टाइम में गवर्नर जनरल कौन थे? वैरन हेस्टिंग। ठीक है, कौन थे? Option D Warren Hasting. The founder of Arya Samaj, Arya Samaj के फाउंडर कौन है? दयानंद सरस्वती जी। इन्होंने बोला हुआ है गो बैक टू वेदा और go back to Gita Vivekananda ने बोला हुआ है। और विवेकानंद को हम First spiritual man of India भी बोलते हैं। और जो दयानंद सरस्वती हैं, इन्होंने शुद्धि मूवमेंट को भी इस्टेब्लिशमेंट किया हुआ है, ठीक है। और जो एनी बसंत है, एनी बसंत तो home rule movement, first women India National Congress की प्रेसिडेंट आयरिश लेडी थी ये। Who among the following introduce ryotwari system in Madras? Madras में रोटवारी सिस्टम किसने एस्टेब्लिश किया हुआ है? सर थॉमस मुनरो ने। परमानेंट सेटलमेंट जमींदारी सिस्टम किसने किया हुआ है? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, ठीक है। Who was the ruler Delhi when Ahmad Shah Abdali defeated the Maratha in third battle of Panipat in 1761? Question इसमें तीन चार क्वेश्चन निकलते हैं। कैसे? थर्ड बैटल ऑफ पानीपत किसके बीच में हुई थी? अहमद शाह अफगान और मराठा, ठीक है, अहमद शाह अब्दाली और मराठा के बीच में हुई थी। और कब हुई थी? 1761। फर्स्ट बैटल किसके साथ हुई थी? इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में। सेकंड जो हुई थी वो हुई थी अकबर और हेमू के बीच में, ठीक है। जो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत है, इसी के बाद मुगल इरा इस्टेब्लिशमेंट हुआ था दिल्ली में। तो हमें क्वेश्चन में ये पूछा हुआ है कि जब first battle, third battle of Panipat हुई थी उस टाइम कौन मुगल रूल, रूल कर रहा था, ठीक है, उस टाइम कौन मुगल रूल कर रहा था? Shah Alam second. Option D is correct. Under whose leadership was the Chittagong army raid organise? ठीक है, क्वेश्चन में पूछा हुआ है जो चितोंग आर्मी रेड था वो कौन से लीडर ने ऑर्गेनाइज किया है। चितोंग जो अभी रिसेंटली कहाँ पड़ता है? बांग्लादेश में पड़ता है। तो ये ऑर्गेनाइज किया हुआ था सूर्या सेन, ये एक टीचर थे, ठीक है। जब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट एस्टेब्लिश चल रहा था तो इन्होंने बांग्लादेश से ये मूवमेंट प्रेजाइड किया था। Option C is correct. Who was the ruler of Delhi when Ahmad Shah Abdali defeated Maratha in third battle? ये वही आ गया Shah Alam second. In thirty, in 1939 Subhash Chandra Bose was elected president of Congress party defeated. ठीक है, 1939 में जब सुभाष चंद्र बोस जी प्रेसिडेंट बनते हैं कांग्रेस में, कांग्रेस के, तो किसको हराया था? इन्होंने हराया था पट्टाभाई सीतारमणिया को, ठीक है, पट्टाभाई सीतारमणिया। इसको किसने रिकॉग्नाइज किया था? गांधी जी ने रिकॉग्नाइज किया था। कौन सा सेशन था ये? हरिपुरिया सेशन था। इसी के बाद जो सुभाष चंद्र बोस जी थे वो फॉरवर्ड ब्लॉक को एस्टेब्लिश किया, फिर वहां से जर्मनी चले गए। जर्मनी जाके ये हिटलर से मिले, मिले और हिटलर इससे बहुत इंस्पायर हुए थे, ठीक है, बहुत इंस्पायर हुए थे और इन्होंने इसको बोस की उपाधि दी थी। फिर वहां इन्होंने आजाद हिंद फौज को एस्टेब्लिश किया। Jallianwala Bagh, Jallianwala incident took place at, ये कहाँ हुआ था जलियांवाला? अमृतसर, 13 अप्रैल 1919 में, ठीक है।
सरदार सैफुद्दीन किचलू जी को इन्होंने अरेस्ट कर लिया था और इसी इंसिडेंट में, इसी इंसिडेंट के बाद महात्मा गांधी जी ने अपनी उपाधि और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने अपनी उपाधि को दे दिया था, वापस दे दिया अंग्रेजों को। Who found the India National Party in Berlin, Berlin during the 1914? ठीक है, इंडिया नेशनल पार्टी बर्लिन में 1914 में किसने इस्टेब्लिश की थी? ये की थी सुभाष चंद्र बोस जी ने 1914 में। इंडिया नेशनल पार्टी बर्लिन 1914 में किसने इस्टेब्लिश की थी? सुभाष चंद्र बोस जी ने। During quit movement, quit movement parallel government was constitute at, ठीक है, जब क्विट मूवमेंट, मूवमेंट हुआ था 1942 में, ठीक है, इस टाइम जो कांग्रेस की, कांग्रेस का सेशन था वो बॉम्बे में बैठा था। इसको हम बारदा प्रपोजल भी बोलते हैं और इसको हम लीडरलेस मूवमेंट भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि 8 अगस्त को ये स्टैब्लिश हुआ था, लेकिन 9 अगस्त को जो फेमस लीडर थे जैसे गांधी जी, नेहरू जी, इन सभी को इन्होंने क्या कर दिया था, इन सभी को इन्होंने जेल में डाल दिया था। तो इसके पैरेलली गवर्नमेंट कहाँ पे इस्टेब्लिश हुई थी, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछते हैं। तो ये बलिया में, ठीक है, ये यूपी वाली साइड पड़ता है बलिया। और फर्स्ट टाइम यही, यही, अ, जो डिस्ट्रिक्ट थी यही आज़ाद हुई थी, ठीक है, first time. Poona Pact was an agreement between, जो पूना पैक्ट है वो किस किस के बीच में होता है, कब हुआ था ये? 1932 में, ठीक है, कब हुआ था ये? 1932 में हुआ था ये। किस किस के बीच में हुआ था? मदन मोहन मालवीय जी और अंबेडकर जी के बीच में हुआ था, ठीक है, option C is correct. But Satyagraha was held at Nagpur in 1923, ठीक है, 1923 में, 1923 में नागपुर में कौन सा सत्याग्रह हुआ था? ये हुआ था flag Satyagraha. Option D is correct. Who was the viceroy when Delhi become the capital of British India? ठीक है, जब दिल्ली ब्रिटिश इंडिया की कैपिटल बनी थी तो उस टाइम वायसराय कौन थे? उस टाइम वायसराय कौन थे? लॉर्ड हार्डिंग, ठीक है, 1911 में। Who established the India's Civil Liberty Union in 1936? India Civil Liberty Union ये किसने फाउंड की हुई है? ठीक है, ये किसने फाउंड की है? जवाहरलाल नेहरू ने। कब की है? 1936 में। जवाहरलाल नेहरू जो हमारे first prime minister of India भी थे, इन्होंने आईएनसी का लाहौर सेशन 1929 में जो हुआ था उसको प्रेजाइड किया, ठीक है। और इसी टाइम पूर्ण स्वराज कि हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, इसी टाइम जो नेशनल फ्लैग भी फैलाया था।
Which of the following was establish first? पहली यूनिवर्सिटी कौन सी है? ठीक है, पहली यूनिवर्सिटी कौन सी है? यूनिवर्सिटी ऑफ बॉम्बे। और जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है ये मदन मोहन, मोहन मालवीय जी ने बनाई है। अलीगढ़ मुली-, मुस्लिम यूनिवर्सिटी ये सर सैयद अहमद खान ने। Who give the title Mahatma to Madan Mohan मा-, माहिरा? ठीक है, मदन मोहन मालवीय जी को महात्मा का टाइटल महामान्य, ठीक है, महामान्य का टाइटल किसने दिया था? ये दिया था महात्मा गांधी ने। और महात्मा गांधी को महात्मा का टाइटल किसने दिया था? रविंद्रनाथ टैगोर ने। Who was the viceroy at the time of a Quit India movement? Quit India movement के टाइम में कौन सा वायसराय था? ये था लिंग लिंगटो। ठीक है, इसका जो ऑप्शन है हमारा वो है option C is correct. Who was the Congress leader who joined Motilal Nehru to start the Swaraj Party in 1923? ठीक है, आपको पता ही है कि 1922 में इंडिया नेशनल कांग्रेस जो थी चौरी चौरा इंसिडेंट होने के बाद खत्म हो गई थी। फिर उसके बाद प्रो स्वराजिस्ट और नो स्वराजिस्ट, ठीक है, वो बने थे। उन्होंने फिर, अ, सी आर दास और मा-, मोतीलाल नेहरू ने एक पार्टी बनाई, स्वराज पार्टी। कब बनाई? 1923 में बनाई। ठीक है, और एक जो एक और मेंबर था कांग्रेस का लीडर जिसने इनको ज्वाइन किया था, वो कौन थे? चितरंजन दास जी। ठीक है, कौन थे ये? Chittaranjan Das. Option B is correct. Who is the establish Anand Ban? Anand Ban को किसने एस्टैब्लिश किया हुआ है? ये किया है बावे अमते। ठीक है, Bhave Amte. Option C is correct. Rowlatt Act 1990 during the period of, किसके पीरियड में रिवॉल्ट एक्ट आया 1919? ठीक है, किसने लाया था ये रिवॉल्ट एक्ट? ब्लैक एक्ट बोला था इसको महात्मा गांधी ने। ठीक है, ऐसा क्या था इसमें इसको, अ, ब्लैक, ब्लैक एक्ट का नाम दिया था? ये लाया था लॉर्ड क्लेसफोर्ड, क्लेम्सफोर्ड के ना-, टाइम पीरियड में। इसमें बोला था नो दलील नो अपील नो वकील, मतलब एक मिलिट्री एक्ट था, उग्रवादी एक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है constitution assembly of India formulate on the recommendation of. Constitution assembly India की किसके रिकमेंडेशन से बनी है? कैबिनेट मिशन कब आया? ये 1946 में आया था। इसमें तीन मेंबर थे, सर स्टैफर्ड क्रिप्स, लॉरेंस, अलेक्जेंडर। जो लॉरेंस थे वो इसको हेड कर रहे थे। उसी, उसी के रिकमेंडेशन से, कैबिनेट मिशन की रिकमेंडेशन, रिकमेंडेशन से कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनी थी। Who said the truth is a ultimately reality and it is a god? ठीक है, किसने कहा कि truth is a ultimately reality and is a god?
स्वामी विवेकानंद, रविंद्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी या फिर राधा कृष्ण। ठीक है, या फिर किसने कहा था? राधा कृष्ण ने। ये कहा था रविंद्रनाथ टैगोर ने। Option B is correct. Which of the following tribe associated with the Tana Bhagat movement? Tana Bhagat movement से कौन सी ट्राइब रिलेट करती है? ठीक है, उरण ट्राइब। ठीक है, option A Oraon tribe. Who found the Naujawan Bharat Sabha? ठीक है, ऑप्शन क्वेश्चन क्या है? नौजवान भारत सभा किसने फाउंड की थी? ये की थी सुब्रमण्य अय्यर जी ने। Option B is correct, Subramania Iyer ji ने की थी ये establishment. The Narendra Mandal or Chamber of Princes was inaugurated in 1921. Why? ठीक है, जो नरेंद्र मंडल है और चैम्बर ऑफ प्रिंसेस भी हम जिसको बोलते हैं, प्रिंसेस राजकुमार, 1921 में किसने इनाग्रेट किया था इसको? ठीक है, इनाग्रेट किसने किया था इसको? लॉर्ड वेल्से ने, जिसने जिसके टाइम पीरियड में सब्सिडरी अलायंस भी एस्टैब्लिश हुई थी। Who is the commonly known as the Iron Man? Iron Man किसको बोलते हैं हम? सरदार वल्लभ भाई पटेल। यूनाइट किसने किया था इंडिया को? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। आयरन वुमेन ऑफ इंडिया कौन है? आयरन वुमेन ऑफ इंडिया कौन है हमारी? Indira Gandhi. Gandhi ji withdraw the non cooperation movement due to, ठीक है, गांधी जी ने क्यों विदड्रॉ किया था, कब किया था? चौरी चौरा इंसिडेंट 1922 में हुआ था। चौरी चौरा कहाँ पड़ता है? बिहार में पड़ता है। वहां पे जेल के अंदर, ठीक है, जेल में बंद किया था अंग्रेजों को, सिपाहियों को, फिर उसको आग लगा दी थी, मतलब जला ही दिया था, वायलेंस क्रिएट हो गया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Gandhi salt Satyagraha was a part of, ये किसका पार्ट है? सिविल डिसोबीडियंस, मतलब कि प्यार से झुक के नमस्ते करके उनको मना कर देना कोई भी चीज। Peshawarship was abolished by the British at the time of Peshwa. ठीक है, पेशावरशिप क्या थी? जो प्राइम मिनिस्टर होते थे, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर या फिर फाइनेंस मिनिस्टर होते थे, वो कब, किसके टाइम, कौन पेशवा था उस टाइम, कौन प्राइम मिनिस्टर था जब अंग्रेजों ने इसको एबॉलिश कर दिया? ठीक है, जब अंग्रेजों ने इसको एबॉलिश किया, Raghunath Rao, option A is correct. Who expound the theory of drain? ठीक है, theory of drain of wealth, ठीक है, theory of drain of wealth, ये Dadabhai Naoroji, first grand old man of India, ठीक है, इसने दी थी। मतलब इन्होंने इस बुक में ये लिखा हुआ है कि अंग्रेज कैसे हमें खोखला कर रहे हैं, मतलब यहाँ से सारा इकोनॉमिक पैसा पूसा लेके हमें इंडियन को खोखला कर रहे हैं। Bal Pal Pal were the most prominent leader, ठीक है, जो बाल गंगाधर तिलक, बचेंद्री पाल, लाला लाजपत राय, ये कौन से लीडर हैं, ठीक है, किससे रिलेट करते हैं ये लीडर? तो ये करते हैं गदर पार्टी से।
The Governor General of India impeached by the House of Common in England. Impeach होता है हटाना, ठीक है। कौन से गवर्नर जनरल के टाइम में House of Common in England में, ठीक है, हाउस ऑफ कॉमन, दो हाउस हैं इंग्लैंड के, एक है कांग्रेस, एक है लोअर हाउस, एक है अपर हाउस, जैसे हमारे लोकसभा और राज्यसभा है। जो हाउस ऑफ कॉमन है इंग्लैंड का लोअर हाउस है, वो किसके टाइम में इम्पीच किया था, किसके टाइम में हटाया था, कौन गवर्नर जनरल था उस टाइम? तो ये थे विलियम बेंटिक, ठीक है। कौन था? William Bentinck. Option D is correct. What is the name of fort built by English in Kolkata? Kolkata में कौन सा फोर्ट बनाया था अंग्रेजों ने? ठीक है, ये बनाया था Fort William. C R Das and Motilal Nehru form the Swaraj Party after, किसके बाद बनाई थी इन दोनों ने Swaraj Party? Non cooperation movement के बाद। Option B is correct. What was the Lala Lajpat Rai? Lala Lajpat Rai ji की डेथ कौन से इंसिडेंट में हुई थी? ये हुई थी साइमन कमीशन में, ठीक है। साइमन कमीशन 1927 में आया था। इसमें जब लाठीचार्ज मतलब गा-, साइमन गो बैक के स्लोगन निकले तो उसमें महात्मा गांधी, ए, इसकी लाला लाजपत राय जी की डेथ होगी। इनको हम लायन ऑफ पंजाब भी बोलते हैं और केसरी ऑफ पंजाब भी बोलते हैं। Last governor general of East India Company and the first viceroy under the crown, ठीक है, लास्ट गवर्नर जनरल और फर्स्ट वायसराय। गवर्नर जनरल को किसमें कन्वर्ट कर दिया था क्राउन ने? वायसराय में। तो कौन था ये? Lord Canning. Option B is correct. The first governor general of Bengal was, ठीक है, फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन था बंगाल का? Lord Clive. Option A is correct. April 12 1944 Subhash Chandra Bose host the INA India National Army flag in town in which state union territory town है। मतलब कि 1944 में जहां पे सुभाष चंद्र बोस जी ने इंडियन नेशनल आर्मी के फ्लैग को होस्ट किया था, तो वो कौन सी यूनियन टेरिटरी है रिसेंटली, मतलब अभी वो कौन सी यूनियन टेरिटरी है? अंडमान निकोबार आइलैंड। अंडमान निकोबार आइलैंड यहाँ पे आते हैं, ठीक है। Name the political guru of Mahatma Gandhi. Go-, Gopal Krishna Gokhale, ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है। आपको पता ही होगा कि महात्मा गांधी का जन्म हुआ था सेकेंड अक्टूबर 1869 और 1883, ठीक है, 1883 में महात्मा गांधी जी पढ़ने यूएसए लंदन गए थे लॉ पढ़ने के लिए। देखो कितना पैसा था इनके पास, लंदन गए थे, फिर भी इन्होंने पूरी जिंदगी अपनी एक धोती में गुजारी है। कुछ लोग हमारे कुछ लोग हमारे नाथूराम गोडसे को बड़ा मानते हैं, पर आपने कभी History में या कहीं भी चीज़ में पढ़ा है कि उसने कभी भी अंग्रेज को एक थप्पड़ भी मारा हो, ठीक है, या अंग्रेज को कुछ कोई मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया हुआ। महात्मा गांधी ने तो इतने मूवमेंट किए हुए हैं। बोलते हैं कि एक टाइम प्लेग बड़ी खतरनाक बीमारी आई थी तो इन्होंने विदाउट मास्क उनकी सेवा की थी, ठीक है। अगर ये बंदा 1883 में लंदन जाके पढ़ाई कर सकता है तो सोचो इसके पास कितना पैसा है। फिर भी इसने एक धोती में पूरी ज़िंदगी गुजारी और हमारे देश को आज़ाद किया। आज इन्हीं की वजह से हम एग्जिस्ट करते हैं। तो जो लोग इनको बदनाम करते हैं तो प्लीज़ इनसे इंस्पायर हो, पहले इनको जानो फिर उनके बारे में बोलो कुछ भी। Who said the India soul live in village, ठीक है, किसने बोला था ये? ये भी हमारे महात्मा गांधी ने बोला था, ठीक है। पंचायती राज सिस्टम भी इन्होंने, पंचायत वगैरह सिस्टम भी इन्होंने इस्टेब्लिशमेंट की हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what was the name news newspaper added by Gandhi ji till nineteen thirty three? तो इसका जो न्यूज़पेपर का नाम है यंग इंडिया, ठीक है, Young India. Who among the following revolutionary was execute by British, ठीक है, ब्रिटिश ने किसको एग्जीक्यूट किया था? जतिन दास को, चंद्रशेखर आजाद को, राजगुरु को, या फिर कल्पना दत्त को? ये Rajguru. Option C is correct. Who among the following was the first viceroy of India? तो ये कौन है हमारे? लॉर्ड कैनिंग, ठीक है, option C is correct. Next है Mahatma Gandhi launch civil disobedience movement in 1930 from, ये साबरमती आश्रम से स्टार्ट किया था, कहाँ से लेके कहाँ तक? साबरमती आश्रम से स्टार्ट और एंड किया था दांडी, ये दोनों ही गुजरात में पड़ती हैं जगह। Kesari the newspaper was start by, ठीक है, Kesari the newspaper was start by, आपने एसआई का एग्जाम दिया होगा उसमें न्यूज़पेपर पूछे हुए थे, केसरी और मराठा, ये दोनों तिलक ने लिखी हैं, ठीक है, ये किसने लिखी हैं दोनों? तिलक ने लिखी हुई हैं। इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? ऑप्शन बी, ठीक है, option B. Purna Swaraj resolution was adopt annual session of Indian National Congress, ठीक है, इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन कहाँ बैठा था? पूर्ण स्वराज के टाइम में। ये बैठा था लाहौर 1929। किसने प्रेजाइड किया था? जवाहरलाल नेहरू ने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Bal Bal Gangadhar Tilak refer to as his political guru, तो कौन किसको रेफर किया था? उसने किया था स्वामी विवेकानंद को, ठीक है, स्वामी विवेकानंद को। Who introduce the doctrine of lapse, ये हमने पहले भी डिस्कस किया, तो ये option C is correct, Lord Dalhousie ने। The Lahore conspiracy case was registered against, ठीक है, जो लाहौर केस था वो किसके अगेंस्ट था? ठीक है, ये था भगत सिंह, ये किसके अगेंस्ट था? Bhagat Singh. Option B is correct. Who among the following the founder of Dravida Kazhagam, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट, ये साउथ में पेरियार ईवे रामास्वामी, ठीक, इसने एस्टेब्लिश किया था इसको, option A is correct, E V Ramaswamy ने। Aurobindo was arrest in connection with, ठीक है, किसके आ, क्या कनेक्शन था अरविंदो का, उसको जब अरेस्ट किया था, ये भी एक कौन था? ये एक एक्सट्रीमिस्ट था, और क्या कनेक्शन था इसका? अलीपुर बॉम्बे केस, ठीक है। फिर जब ये जेल से छूट जाता उसके बाद पौंडीचेरी में आश्रम बना के रहते हैं। The national anthem was first sung in the year 1911 at annual session India Congress hall, ठीक है, जब national anthem, national anthem first time कहाँ पे गाया था? 1911, जब लॉर्ड हार्डिंग सेकंड आए थे, उस टाइम इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन कहाँ बैठा था? ठीक है, उस टाइम इंडियन नेशनल सेशन का कांग्रेस कोलकाता में बैठा था। Who is the India Bismarck, Bismarck, ठीक है, इंडिया बिस्मार्क कौन है? ये बहुत बार क्वेश्चन पूछते हैं। इंडिया बिस्मार्क कौन है? सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। बिस्मार्क जो थे इन्होंने भी पूरे अपने देश को यूनाइट किया था, तो ऐसे सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भी यूनाइट किया हुआ है। Which party was established by Subhash Chandra Bose after he come out of Indian National Congress, ठीक है, जब उन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस को छोड़ा उसके बाद कौन सी पार्टी इस्टेब्लिश की? तो फॉरवर्ड ब्लॉक, ठीक है। फिर उसके बाद ये कहाँ चले गए थे? जर्मनी चले गए थे। मतलब इनको पहले जेल में गए थे, जेल में जाने के बाद इनको मेडिकल रेस्ट दिया, तो मेडिकल रेस्ट बहाने ये कहाँ चले गए थे? जर्मनी में चले गए थे। The Ramakrishna Mission was establish by, Ramakrishna Mission किसने इस्टेब्लिश किया हुआ है? ठीक है, ये किया स्वामी विवेकानंद ने। Option A is correct. Which was the main cause for starting the Quit India Movement in 1942? ठीक है, जो क्विट इंडिया मूवमेंट स्टार्ट किया था महात्मा गांधी जी ने 1942 में, उसका मेन कारण क्या था? उसका मेन कारण था failure of Cripps mission, Cripps mission का फेल होना, ठीक है, क्योंकि ये आके सिर्फ बोलते थे हम डोमिनियन स्टेटस देंगे, तो ये अब इंडिया को क्या चाहिए थी? Complete independence. In which session Indian National Congress Purna Swaraj adopt as its goal? Purna Swaraj को कब अडॉप्ट किया था, कहाँ सेशन बैठा था उस टाइम जब पूर्ण स्वराज को अडॉप्ट किया था? लाहौर में। Option D is correct.
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, give me blood I will give you freedom, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये तो सुभाष चंद्र बोस जी ने नारा लगाया था। और जय हिंद का स्लोगन भी किसने निकाला हुआ है? Subhash Chandra Bose ji. Who was the first Indian governor general after Lord Batten, Mountbatten? Lord Mountbatten तो आज़ादी के टाइम जब हम इंडिपेंडेंट हुए थे उस टाइम, लेकिन उसके बाद फर्स्ट इंडियन गवर्नर जनरल कौन थे after independence? Jawaharlal Nehru, C Rajagopalachari, Rajendra Prasad, ठीक है, तो ये थे सी रा-, Rajagopalachari. India was grant freedom during the British prime minister, ठीक है, India was grant freedom, India को जब आज़ादी मिली थी उस टाइम ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर कौन थे? ये थे क्लीमेंट एटली, ठीक है, एटली। इन्होंने तो 3 जून को बोल दिया था कि 3 जून को आज़ादी मिली, फिर माउंटबेटन ने बोला था 15 अगस्त को। Khilafat movement was launch to the protest against humiliation of, ठीक है, किस, ये था टर्किश खलीफा, जो टर्किश, टर्किश में खलीफा एक गॉड की उपाधि होती है, ठीक है, उ-, जो अंग्रेजों ने उनसे छीन ली थी। फिर ये खिलाफत मूवमेंट स्टैब्लिश होता है नॉन कॉपरेशन के मूवमेंट के साथ साथ 1920 में। किसने स्टार्ट किया था ये? Shaukat Ali, Mohammad Ali. Who among the following founded the All India Muslim League? All India Muslim League किसने इस्टेब्लिश की थी? ये की थी आगा खान ने। और मुस्लिम लीग कब बना था? 906 में, ठीक है, ये भी सलीमुल्लाह और अशफाक खान और आगा खान ने ही इस्टेब्लिश की थी। कहाँ पे की थी? ढाका में। First Satyagraha Gandhi ji caste indigo farmer was absorb at, ठीक है, फर्स्ट सत्याग्रह कौन सा था? चंपारण सत्याग्रह, ठीक है, ये बिहार में हुआ था। अ, जब महात्मा गांधी जी आए थे इंडिया तो उस, उसके बाद महात्मा गांधी जी को इनके गुरु ने बोला था कि आपने एक साल तक ऐसे स्टूडेंट की तरह रहना है, मतलब चेक चुक करना है, घूमना शुमना है, कंडीशन देखनी है। तो फिर उन्होंने एक बार लखनऊ में मीटिंग प्रेजाइड की थी, ठीक है, मीटिंग प्रेजाइड मतलब मीटिंग अटेंड की थी, वहां पे इन्होंने भाषण दिया। तो इनके भाषण से राजकुमार शुक्ला जी बहुत प्रभावित हुए, फिर इन्होंने इनको बुलाया था चंपारण में। तो ऐसे क्वेश्चन पूछ, क्वेश्चन आपको ऐसे भी बन सकता है कि चंपारण में किसने बुलाया था? राजकुमार शुक्ला जी ने। और महात्मा गांधी के साथ कौन कौन गया था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी गए थे। और ये फर्स्ट सिविल मूवमेंट भी हम बोलते हैं इसको, ठीक है, first civil disobedience movement. According to Gandhi the scope for class struggle and love for property can be reduce by, ठीक है, इस कंसेप्ट को गांधी कौन सा कंसेप्ट बोलते हैं? ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं?
ट्रस्टीशिप, ठीक है, ट्रस्टीशिप, ऑप्शन डी। ट्रस्टीशिप किसने दिया? महात्मा गांधी ने दिया हुआ है। The battle of Plassey was fought between, जो बैटल ऑफ प्लासी है ये कब हुई थी? 1757 में, ठीक है। और बैटल ऑफ बक्सर कब हुआ था? 1764 में। इसी के बाद बैटल ऑफ बक्सर के बाद ही उनको दीवानी राइट मिले थे। और जो 1756 में बैटल ऑफ प्लासी होती है ये किस किस के बीच में हुई थी? ये हुई थी ईस्ट इंडिया कंपनी और सिराज उद्दौला के बीच में। और जो बक्सर वाली हुई थी वो सुजा उद्दौला, ठीक है, ये सिराज उद्दौला, ठीक, ऑप्शन सी इज करेक्ट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है non cooperation movement start in, non cooperation movement कब स्टार्ट होता है? ये होता है हमारा 1920 में, ठीक है। किसने स्टार्ट किया था? महात्मा गांधी ने। Who was the Nawab when Dalhousie annexed Awadh in 1856? जब डलहौजी ने अवध को अनेक्स किया था उस टाइम में वहां पे कौन रूल कर रहा था? ठीक है, इन्होंने डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स स्टार्ट की थी, उसके हिसाब से ये सभी को अनेक्स कर रहे थे। इसकी मोस्ट एग्जाम्पल है, मोस्ट फेमस एग्जाम्पल है झांसी। तो उस टाइम जो रूल कर रहे थे वो थे Wajid Ali Shah, Wajid Ali Shah. In integration princely state following played a major role, ठीक है, किसने इंटीग्रेशन में मेजर रोल किया हुआ है? तो ये आपको पता है सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल और बीपी मेनन ने। Who among the following viceroy become a victim of one of convict during the besieged Andaman? B Mayo, option B is correct. Third battle of, third battle of Panipat between Maratha and Afghan, option C is correct. Who termed Cripps proposal as a post-dated check in crashing bank? ठीक है, किसने टर्म दी थी ये? क्रिप्स मिशन को क्या दी थी? जो क्रिप्स मिशन का प्रपोजल था कि ये पोस्ट डेटेड चेक है क्रैशिंग बैंक का, जो बैंक क्रैश, ये गांधी जी ने बोला था, ठीक है, option D is correct. State Jhansi was made a part of British Empire in India through doctrine of lapse, ठीक है, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स किसने स्टार्ट की थी? लॉर्ड डलहौजी ने। Mahatma Gandhi start his Dandi march from Sabarmati Ashram जो गुजरात में है। Gandhi, Gandhi march is associated with, Gandhi का गांधी मार्च ये किससे एसोसिएटेड है? ठीक है, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, ठीक है, civil disobedience movement, option B is correct. इसमें से कौन है जो मॉडरेट नहीं है? बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, बाकी सारे मॉडरेट है। ये मॉडरेट जो थे वो गरम दल वाले थे।
परमानेंट सेटलमेंट बंगाल में किसने एस्टेब्लिश किया? कॉर्नविल ने। जमींदारी सिस्टम भी बोलते हैं हम इसको। सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी थी? गांधी जी ने, बरदोली सत्याग्रह के बाद। गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु कौन है? गोपाल कृष्ण गोखले। ठीक है, Gopal Krishna Gokhale, option D is correct. Father of a India Renaissance Raja Rammohan Roy. ठीक है, और father of a India spiritual spiritual leader Swami Vivekananda. ठीक है, इसका करेक्ट ऑप्शन है हमारा option A. Father of a local self government in India Lord Ripon, option A is correct.